नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम Bablu Verma, Paper Hacker में आपका स्वागत है। हम स्टार्ट कर रहे हैं BA 4th semester, ठीक है। क्या कर रहे हैं, बीए कर चुके हैं। तो हमने फर्स्ट पेपर जो है वो हम आप इसको याद कर सकते हो, ठीक है। विचार किसके हैं, यहां दे रखा है विचार बुड का है, ठीक है। इमोशन पुस्तक के लेखक कौन है, मोटिवेशन एंड इमोशन पुस्तक के अंतर्गत आता है तो आपको यंग लोगों के साथ अंदर आता है, तो यहां पर पीटी यंग बात करते हैं। अभिप्रेरणा है, अभिप्रेरणा क्या है, ठीक है, तो बात करते हैं अभिप्रेरणा है। अभिप्रेरणा क्या है, शरीर को संचालित करने वाली ऊर्जा, व्यवहारात्मक प्रवृत्ति, प्राणी की विशिष्ट लक्ष्य और भावात्मक उत्तेजना। तो आंसर क्या रहेगा, आंसर रहेगा उपयुक्त सभी। अभिप्रेरणा क्या है, शरीर को संचालित करने वाली ऊर्जा, व्यवहारात्मक प्रवृत्ति, प्राणी की विशिष्ट लक्ष्य और भावनाओं उत्तेजन करने की जो प्रक्रिया है वो सारी की सारी अभिप्रेरणा के अंतर्गत आती है, ठीक है। अगले बात कर लेते हैं, यहाँ दे रखा है अंतर्नोद है। अंतर्नोद क्या है?
अंतर्नोद क्या है? तो शारीरिक शक्ति प्राणी की क्रिया है। किसकी? शारीरिक शक्ति जो है, अंतर्नोद क्या है? शारीरिक शक्ति प्राणी की क्रिया। ठीक है, अगली बात कर लेते हैं। यहाँ देखा है अंतर्नोद होता है, अंतर्नोद कैसा होता है ये बताना है। शारीरिक भूख प्यास नींद, मानसिक स्नेह सम्मान, उपरोक्त दोनों, कोई नहीं। तो आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त दोनों। जो अंतर्नोद है वो शारीरिक भूख प्यास नींद, मानसिक स्नेह और सम्मान, इन सब पर रिटर्न आपको फोकस करता है। बात कर लेते हैं, यहाँ दे रखा है नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ देखा है संतुलन का सिद्धांत, संतुलन का सिद्धांत यहाँ पर बताना है। तो संतुलन में आपको यहाँ पर ना दिख रहा है और यहाँ पर, पर देखो ना, तो कैनन। तो संतुलन का सिद्धांत किसने दिया था? कैनन ने दिया था। ठीक है, अगले बात करते हैं, हेनरी मरे द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत है। हेनरी मरे के द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत कौन सा है? तो हेनरी मरे, ठीक है, तो ऐसा याद कर लो मरे, जब कोई मर जाता है तो पड़ती है, तो ऐसा कर लो आवश्यकता से। ठीक है, तो हेनरी मरे द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत कौन सा है? आवश्यकता का सिद्धांत हो जाता है। अगली बात करते हैं, अभिप्रेरणा का शारीरिक सिद्धांत दिया है। अभिप्रेरणा का शारीरिक सिद्धांत किसने दिया है ये बताना है। शारीरिक, तो ऐसे याद कर लो, शरीर क्या हो गया, आपको गए मार दिया गन से किस, तो ऐसे इसको याद हो जाएगा मॉर्गन। तो अभिप्रेरणा का शारीरिक सिद्धांत किसने दिया था? मॉर्गन ने दिया था। अगली बात करते हैं, अब मास्लो ने अभिक्रिया दिया है, सॉरी अभिप्रेरणा का, अब्राहम मास्लो ने अभिप्रेरणा का दिया है ये बताना है। तो देखो अब्राहम मास्लो, अब किसी लो कह रहा है मास्लो, अब किसी को मांस का, का उसे को काट के वो मांस, तो उसकी आत्मा तो निकल जाएगी, तो यहाँ पर आत्मीयकरण सिद्धांत बिल्कुल याद रहेगा। मास्को ने अभिप्रेरणा का सिद्धांत दिया था, आत्मीयकरण सिद्धांत दिया था। ठीक है, अगले लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ है तुम्हारा निष्पत्ति अभिप्रेरणा का सिद्धांत जो बातों का वक्त देता है वह कौन सा है? तो वातावरणीय घटना पर आधारित मनोवैज्ञानिक क्रियाओं का पुनर्गठन और व्यक्ति के अंदर संकेतों का पुनर्जीवित। तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? ए और बी दोनों हो जाएगा आपका। ठीक है, अगली बात कर लेते हैं, यहाँ देखा है वास्तविक अभिप्रेरणा का सिद्धांत दिया। वास्तविक अभिप्रेरणा का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये दिया था हार्लो ने। किसने? हार्लो ने। अगली बात करते हैं, अभिप्रेरणा का अर्थ है, अभिप्रेरणा का अर्थ क्या होता है? तो <coughs> मैं आपको अभिप्रेरणा दे रहा हूं, तो क्या दे रहा हूं? मैं आपके लिए गति प्रदान करा रहा हूं। तो आंसर क्या हो जाएगा? गति देना। अभिप्रेरणा का अर्थ क्या होता है? गति देना होता है। अगली बात करते हैं, अभिप्रेरणा मोटिवेशन जिसे सॉरी।
मोन्ट्रेसन होता है, मोन्ट्रेसन, ठीक है। तो बताएंगे इसका आंसर क्या हो जाएगा। अभिप्रेरणा एक आंतरिक अव्यवस्था है, इस, इससे क्रिया की उत्पत्ति एक निश्चित दिशा में होती है, यह उद्देश्य की प्राप्ति पर प्रारंभ कर हो रहता है या उपरोक्त सभी। तो अभिप्रेरणा क्या है? एक आंतरिक व्यवस्था होती है, इससे क्रिया की उत्पत्ति और निश्चित दिशा में होती है, बिल्कुल सही है। एक यह उद्देश्य की प्राप्ति पर तक प्रारंभ रहता है। तो आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा उपरोक्त सभी, ठीक है। अगली बात करते हैं, अभिप्रेरणा के पक्ष में सम्मिलित है। अभिप्रेरणा के पक्ष में कौन सम्मिलित है ये बताना है, ठीक है। अभिप्रेरणा के पक्ष में कौन सम्मिलित है? तो आवश्यकताओं को जागृत करना बिल्कुल सही है। अभी अभी अभिप्रेरणा की बात कर रहा है तो आवश्यकताओं को जागृत करना होता है, व्यवहार व क्रिया को जन्म देना होता है, लक्ष्य की प्राप्ति संतुष्टि तक क्रिया का संचालन भी होता है। तो आंसर क्या रहेगा? उपरोक्त सभी का पक्ष यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगली बात कर लेते हैं, आवश्यकता अंतनोद प्रोत्साहन सूत्र का प्रतिपादन किया था। आवश्यकता अंतनोद प्रोत्साहन सूत्र का प्रतिपादन किसने किया था, ये यहाँ पर बताना है आपके लिए। तो आंसर क्या रहेगा? हिलगार्ड ने। किसने? हिलगार्ड बिल्कुल सही आंसर रहेगा, ठीक है। अगली बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ दे रखा है तुम्हारा अभिप्रेरणा अभिक्रिया को प्रभावित करने वाला कारक है। अभिप्रेरणा अभिक्रिया को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है? शारीरिक व्यवस्था, संवेग, आदत का व वातावरण। तो आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा उपयुक्त दोनों। अगले बात करते हैं, अर्जित उत्प्रेरक है। अर्जित, अर्जित जो प्रेरक है वो कौन सा है? अर्जित, अर्जित प्रेरक कौन सा है? प्यास, आदत, भूख, उपयुक्त में से कोई नहीं। कौन सा है? अर्जित मतलब किसी को अर्जित करना, तो आदत अर्जित करना है, प्यास है, भूख है, बिल्कुल गलत। उपरोक्त में से कोई नहीं, यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगली बात करते हैं, बैरो के अनुसार आकांक्षा स्तर निर्भर करता है निम्न कारकों पर। किन कारकों पर निर्भर करता है ये बताना है। तो देखो, बैरो के अनुसार आकांक्षा का आकांक्षा स्तर किस पर निर्भर करता है? तो बुद्धि, सामाजिक और आर्थिक स्थिति पर निर्भर करता है, माता पिता के संबंध पर और बालक की अपेक्षाओं पर। तो आंसर क्या रहेगा? उपरोक्त सभी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगली बात करते हैं, पूर्व योजित अधिगम का विकास किया है। पूर्व योजित अधिगम का विकास किसने किया है ये यहाँ पर बताना है। तो किसने किया है? पूर्व योजित अधिगम की बात कर रहा है, मतलब पहले, पूर्व मतलब पहले होता है और पहले मतलब यहाँ पर स्किनर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। पहले स्किनर आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। अगले बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न के अभाव में प्रेरणा की प्रक्रिया आरंभ नहीं हो सकती। निम्न के अभाव में प्रेरणा की प्रक्रिया आरंभ नहीं हो सकती, तो किसके? आवश्यकता के, ठीक है। अगर आवश्यकता है तो प्रेरणा आपके अंदर नहीं आ सकती। अगले बढ़ते हैं, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सिद्धांत अभिप्रेरणा के सिद्धांत से संबंधित नहीं है?
तो वह कौन सा नहीं है? तो अभी हमने देखा आवश्यकता की बात, आवश्यकता का सिद्धांत संबंधित नहीं हो जाता है अभिप्रेरणा से, ठीक है। अगली बात करते हैं, प्रशंसा और आलोचना ऐसी दो प्रेरणाएं हैं जो विकसित करती हैं। क्या विकसित करती हैं? प्रशंसा और आलोचना ऐसी दो प्रेरणाएं हैं जो विकसित करती हैं। अनुशासन, शरीर, ज्ञान, उपरोक्त सभी। तो प्रशासन और आलोचना की बात कर रहा है, ये अनुशासन करती हैं। ये क्या देती हैं? अनुशासन की प्रेरणाएं देती हैं, प्रशासन और आलोचना, ठीक है। अगली बात करते हैं, कौन सी सामाजिक प्रेरक है? कौन सी सामाजिक प्रेरक है? तो सामाजिक प्रेरक कौन है? तो वह है आत्मगौरव जो है वो एक सामाजिक प्रेरक है, ठीक है। अगली बात करते हैं यहाँ पर, अभिप्रेरणा किसी कार्य को प्रारंभ करने, जारी रखने तथा सही दिशा में लगाने की प्रक्रिया किसने कहा? ये किसने कहा है? सही दिशा में लगाने की बात कर रहा है वो। तो अभिप्रेरणा किसी कार्य को प्रारंभ करने, जारी करने तथा सही दिशा में लगाने की प्रक्रिया है। हम क्या कर रहे हैं? कार्य की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपको राह देखना है। तो आंसर क्या रहेगा? गिलफोर्ड आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगली बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ दे रखा है तुम्हारा, अभिप्रेरणा सीखने का राजमार्ग है, किसने कहा? अभिप्रेरणा सीखने का राजमार्ग है। मैंने कहा जब सीखने की बात हो तो आपको स्किनर लगा देना है, सासे सीखना और सासे स्किनर। अगली बात कर लेते हैं, अभिक्रिया के मूल प्रवृत्ति सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? अभिक्रिया अभिप्रेरणा के मूल प्रवृत्ति सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? देखो माँ से होता है मूल और माँ से होता है मैकडूगल, तो आंसर क्या रहेगा? मैकडूगल बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगली बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अभिप्रेरणा का सिद्धांत है? निम्नलिखित में से कौन सा अभिप्रेरणा का सिद्धांत है? तो आत्मीकरण का सिद्धांत, अभिप्रेरणा का शारीरिक सिद्धांत और निष्पत्ति अभिप्रेरणा का सिद्धांत। आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी, ठीक है। अगली बात कर लेते हैं, यहाँ देखेंगे अभिप्रेरणा का एक मुख्य तत्व है। अभिप्रेरणा का एक मुख्य तत्व कौन सा है? प्रत्यक्ष, संवेग, चिंतन या फिर अंतनोद। बताएंगे सभी लोग। अभिप्रेरणा का एक मुख्य तत्व कौन सा है? तो वो है अंतर्नोद। कौन सा? अंतर्नोद। अगली बात करते हैं, प्रेरणा का स्रोत है। प्रेरणा का स्रोत कौन सा है? तो आवश्यकताएं, उद-, उदीप, उद्दीपक और चालक, ये सारे के सारे क्या हैं? स्रोत हैं, ठीक है। अगली बात करते हैं, देखो उद्दीपित, जब तुम्हारे अंदर कोई उद्दीपक होगा तो आपके लिए प्रेरणा जरूरी है, आवश्यकता होगी तो प्रेरणा लोगे, और चालक होगी तब भी आपको प्रेरणा की आवश्यकता होगी। तो उपयुक्त सभी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर। आगे बढ़ते हैं, अभिप्रेरणा का घटक कौन सा है? आवश्यकता, चालक, उद्दीपक या उपयुक्त सभी। तो क्या रहेगा? उपयुक्त सभी हो जाते हैं। अगली बात कर लेते हैं, यह देखा है एक शक्तिशाली एवं सतत उद्दीपक को समायोजन की अनुक्रिया की मांग करता है। कौन करता है ये बताना है। प्रोत्साहन करता है, अंतर्नोद करता है, प्रेरणा करता है, तनाव करता है।
एक शक्तिशाली एवं सतत उद्दीपक को समायोजन की अनुक्रिया की मांग कौन करता है? अंतर्नोद करता है। कौन करता है? अंतर्नोद करता है। ठीक है, अगली बात कर लेते हैं। अभिप्रेरणा सीखने का राजमार्ग है, किसने कहा? अभिप्रेरणा सीखना, मैंने कहा जब सीखना लगाओ तो स्कैनर आ जाएंगे। ठीक है, अगली बात कर लेते हैं। यहाँ लिखा है अभिप्रेरणा की मूल प्रवृत्ति सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो मैंने कहा माँ से मूल होता है और माँ से मैकडूगल होता है। तो आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। अगली बात करते हैं, कौन सा जन्मजात प्रेरक है? कौन सा जन्मजात प्रेरक है? तो जो जन्म से होता है, क्या आत्मसम्मान तुम जन्म से देते हो? बिल्कुल गलत। क्या संग्रह तुम्हारा जन्म से होता है? प्रेम जन्म से होता है? भूख जन्म से लगती है, ये बात बिल्कुल सही है। तो प्रेरणा की विधियां हैं, प्रेरणा की विधियां कौन सी हैं ये बताना है। प्रेरणा की विधियां कौन सी है? रुचि, प्रतिद्वंदिता, प्रशंसा, उपरोक्त सभी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगले बात करते हैं, भूख डैश अभिप्रेरक है। तो अभी हमने देखा था भूख कैसा है, भूख एक जन्मजात अभिप्रेरक है। अगले बात कर लेते हैं, प्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है, किसने कहा? जो प्रेरणा है वो छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है, ये किसने कहा था? रुचि, अब आपके अंदर कोई रुचि उत्पन्न हो रही है, आप बहुत उत्तेजित हो जाते हो, तो ज़्यादा उत्तेजित नहीं होना है, आपको थोड़ा सा थम के व्यवहार करना है। तो क्या रहेगा? थॉमसन। आराम से ट्रिक से याद कर लेंगे। आगे बात करते हैं, जन्मजात अभिप्रेरक है। जन्मजात अभिप्रेरक कौन सा है? तो अभी हमने देखा था भूख जो है वो जन्मजात अभिप्रेरक है। अगली बात करेंगे, मैस्लो के अनुसार प्रेरकों के कितने प्रकार हैं? मैस्लो के अनुसार प्रेरकों के कितने प्रकार हैं? तो दो प्रकार हैं, एक है जन्मजात और एक है अर्जित उत्प्रेरक। तो आंसर रहेगा जन्मजात और अर्जित प्रेरक। ठीक है, तो प्रेरक कितने हैं? दो प्रकार हो जाते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगली बात कर लेते हैं, यहाँ देखा है कार्य को आरंभ करने, जारी रखने और नियमित करने की प्रक्रिया कहलाती है, क्या कहलाती है? तो मैंने कहा अभिप्रेरणा, यही क्या है? कार्य को आरंभ करने, जारी रखने और नियमित करने की प्रक्रिया को अभिप्रेरणा कहते हैं। बात करते हैं अभिप्रेरणा के कारण हैं, क्या हैं अभिप्रेरणा के कारण? स्वाभाविक और अर्जित दोनों कारण हमें देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, अगली बात कर लेते हैं, यहाँ रखा है डैश प्राणी अथवा व्यक्ति के अंदर की उस स्थिति को इंगित करता है जिसके कारण वह निर्ध-, सॉरी, निर्धारित लक्ष्य की ओर क्रियाशील रहता है। तो वह है कौन सा? जो अभिप्रेरणा है। अभिप्रेरणा प्राणी अथवा व्यक्ति के अंदर की उस स्थिति को इंगित करता है जिसके कारण वह निर्धारित लक्ष्य की ओर क्रियाशील रहता है। तो आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। अगले बात करते हैं, डैश सीखने के लिए अभिप्रेरणात्मक पक्ष से संबंधित है। डैश सीखने के लिए अभिप्रेरणात्मक पक्ष से संबंधित है।
तो उपरोक्त सभी यहाँ पर बिल्कुल सही। उद्देश्य भी हो जाएगा, प्रतिष्ठा और सूझ, क्योंकि उद्देश्य होना चाहिए तभी आप सीख पाओगे, प्रतिष्ठा होगी तभी सीख पाओगे, और आपके अंदर सूझ होगी तभी आप सीख पाओगे। तो उपरोक्त सभी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अभिप्रेरणा का स्तर होता है, कैसा होता है? उच्च जब कार्य कठिन हो। क्या है? अभिप्रेरणा का स्तर कैसा होता है? उच्च होता है, और जब कार्य कठिन होता है तभी अभिप्रेरणा उच्च हो जाती है, समझने की जो क्षमता होती है वो ज़्यादा हो जाती है। तो आंसर क्या रहेगा? आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए। अगले बात करते हैं, स्मृति में सीखी हुई वस्तु का सीधा प्रयोग यह मानना है। तो स्मृति में सीखी हुई वस्तु का सीधा प्रयोग यह मानना किसका है, ये बताना है। तो स्मृति में सीखी हुई वस्तु का सीधा प्रयोग, वस्तु का सीधा प्रयोग, बासे वस्तु और बासे वुडवर्थ, ऐसे आप इसको याद कर सकते हो। अगली बात करते हैं, विस्मृति का कारण है। विस्मृति का कारण क्या होता है? तो विस्मृति कारण की बात करेंगे तो मानसिक द्वंद्व, मानसिक आघात, दमन का सिद्धांत, ये सारे के सारे क्या हैं, विस्मृति के कारण देखने को मिल जाते हैं। अगली बात कर ले, यहाँ रखा है अच्छी स्मृति की विशेषताएं क्या होती हैं। अच्छी स्मृति की विशेषताएं क्या होती हैं? शीघ्र सीखना, अच्छी धारण शक्ति, शीघ्र प्रिया, शीघ्र प्रयास्मरण, सीखी गई विषय वस्तु ही की सही पहचान व व्यवस्थित करना। तो आंसर रहेगा ए और बी दोनों। अगले बात कर लें, यहाँ रखा है सीखे हुए तथ्यों को धारण करने, उन्हें पुनः स्मरण करने की असफलता विस्मृति कहलाती है। ये कथन किसका है? सीखने हुए, सीखे हुए तथ्यों को धारण करने और उन्हें पुनः स्मरण करने की समस-, आ, सफलता विस्मृति कहलाती है। ये कथन किसका है? स्किनर का है। अगली बात करते हैं, स्मृति के तत्व कौन से हैं? स्मृति के तत्व कौन से हैं? अधिगम, धारण, पुनः स्मरण और पहचान, ये सारे के सारे बिल्कुल सही आंसर रहेंगे। अगली बात करते हैं, तात्कालिक स्मृति कौन सी है? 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 ठीक है, तो वह कौन सी है? तो वह आपकी हो जाएगी, ठीक है, तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका आंसर तुम्हारा हो जाएगा सीखने के, सीखने के उपरांत तात्काल बाद दोहराने की क्षमता। ठीक है, ये आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो सीखने के उपरांत तात्कालिक बाद दोहराने की क्षमता बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा तात्कालिक स्मृति के बारे में बात करें तो। तो बात करते हैं स्मरण की विधि है। स्मरण की विधि कौन सी है?
स्मरण की विधि कौन सी है? तो बात करेंगे पूर्ण तथा खंड, समांतर और निस्तर विधि, सक्रिय और निष्क्रिय, अबोध और रस्त विधि। तो आंसर क्या रहेगा? ए बी सी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। अगली बात कर लेते हैं, स्मरण और विस्मरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? स्मरण और विस्मरण को प्रभावित करने वाले कारक समांतराल और अधिगम, स्तर, पाठ्य पाठ्य वस्तु की सारवात और मनोवैज्ञानिक कारक। तो आंसर रहेगा उपर्युक्त सभी। अगली बात करते हैं, अवधान को आत्मगत दशा कौन सी है? अवधान की आत्मगत दशा कौन सी है? तो अवधान की बात कर रहा है तो वह हो जाएगी आवश्यकता। कौन सी? तो वह हो जाएगी आपकी आवश्यकता। अगले बात करते हैं, किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा एक वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है, यह परिभाषा किसकी है? किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा एक वस्तु पर चेतना की केंद्रीकरण अवधारणा किसकी है? तो यह है डॉविल की। किसकी? ये आपको डॉविल की देखने को मिल जाती है। अगली बात करते हैं, अवधान गतिशील होता है क्योंकि वह अन्वेषणात्मक है। अवधान गतिशील होता है क्योंकि वह अन्वेषणात्मक है, ये किसका कथन है? मैंने कहा अन्वेषणात्मक, तो वा से क्या रहेगा? वुडवर्थ रहेगा। आंसर रहेगा वुडवर्थ। अगली बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो यहाँ दे रखा है, किसी भी दृष्टिकोण से देखा जाए अंतिम विश्लेषण में, अंतिम सॉरी अंतिम विश्लेषण में अवधान और प्रेरणात्मक प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? किसी भी दृष्टिकोण में देखा जाए अंतिम विश्लेषण में अवधान एक प्रेरणात्मक प्रक्रिया है, यह कथन किसका है? तो ये कथन है तुम्हारे मन का। किसका? मन का कथन आपको देखने को मिल जाता है। अगली बात करेंगे, रुचि सुप्त अवधान है और अवधान क्रिया रूप में रुचि है, यह मत किसका है? रुचि सुप्त अवधान है और अवधान क्रिया रूप में रुचि है, उल्टा पुल्टा दे रखा है, तो बताएंगे ये कथन किसका है? तो मिक्सी करते हैं ना, मिक्सी से उल्टा सीधा, तो यहाँ पर मैक्की गल बिल्कुल आंसर रहेगा माँ से ही, ठीक है। अगली बात कर लेते हैं, अवधान के सोपान हैं, अवधेन अवधान के सोपान कितने होते हैं? तो अवधान के सोपान जो होते हैं वो चार आपको देखने को मिल जाते हैं। अगली बात करते हैं, अवधान का वहम कारक कौन सा है? अवधान का बृहक कारक कौन सा है? तो अवधान का जो बृहक कारक है वो है गति प्रदान करना। अगली बात करें तो अवधान की वस्तुगत दशा कौन सी है? अवधान की वस्तुगत दशा कौन सी है? तो उद्दीपक की शक्ति व तीव्रता प्रदान कराना अवधान की वस्तुगत दशा है। अगली बात कर लेते हैं, निम्न में से कौन अवधान का प्रकार नहीं है? तो अवधान का प्रकार कौन सा नहीं है?
तो जैविक जो है वो अवधान का प्रकार नहीं है। ऐच्छिक है, अनैच्छिक है, सहज है, मगर जैविक नहीं है। अगली बात करेंगे, अवधान रुचि की क्रियात्मक रूप है, यह किसने कहा? अवधान रुचि का क्रियात्मक रूप है, यह किसने कहा? अवधान रुचि का क्रियात्मक रूप है, ये किसने कहा? ये कहा मैकडूगल ने। किसने? मैकडूगल ने कहा। ठीक है, अगली बात कर लेते हैं, यहाँ देखा है रुचि अपने क्रियात्मक रूप में एक मनोवृत्ति है, यह है रुचि अपने क्रियात्मक रूप में एक मनोवृत्ति है, यह क्या है? यह कथन किसका है, ये पूछ रखा है। तो ये है ड्राइवर का। किसका? ये कथन आपको ड्राइवर का देखने को मिलेगा। अगले बात करते हैं, अनैच्छिक अवधान को बांटा जा सकता है। अनैच्छिक अवधान को बांटा जा सकता है, किसमें बांटा सकता है ये बताना है। तो सहज और बाध्य अवधान में इसको बांटा जा सकता है। किसमें? सहज बा बाध्य अवधान में इसको बांटा जा सकता है। तो इस प्रकार के हमारे वैसे तो देखा जाए तो 120 क्वेश्चन है इस यूनिट के अंदर, तो मैंने अलग-अलग दो पार्टों में डिवाइड किया है। एक है पार्ट नंबर वन और एक है पार्ट नंबर टू। तो ये वाला जो अपना साठ क्वेश्चन दे दिए मैंने आपको पार्ट नंबर वन में दे दिए। अब जल्द ही मैं आपको पार्ट नंबर टू आपको प्रोवाइड करा दूंगा, तब तक आप इसको रिवाइज करें। ठीक है, तो यहीं पर रहने दूंगा। अगर आपको पीडीएफ वगैरह ज्वाइन करना है कि पीडीएफ आपको लेना है, ठीक है, या आपको ऐप्स, ऐप्स Notes Download करना है, दोनों सेम ही है, ऐप्स फ्री है, पीडीएफ आपको पे है, तो जैसी आपकी मर्जी हो वैसे डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हो। कहाँ जाना है, Paper Hacker डॉट इन हमारी साइट पर, वहाँ आपको सब कुछ अवेलेबल है। तो यहीं पर वीडियो को रहने देते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करना। नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।